कि अगर आप घालमेल करने का प्रयास कीजिएगा तो परीक्षार्थी जो है किसी हाल सूरत हाल में आपको छोड़ने नहीं जा रहे हैं। आप समझ रहे हैं कि हम नियोजित वाले को भी अटका के रखे, राजकर्मी का दर्जा नहीं देंगे और उस सीट को भी फॉर्म भरवा लिए हैं। तो सीधे सीधे बताइए कि आप चालीस हजार सीटों का क्या करेंगे। उनतीस को हम लोग धरना पर बैठेंगे, लगातार हम लोग बैठेंगे और जो चीजें सरकार तक बातें हैं।
नमस्कार, मैं हूं अनुकुल तिवारी और आप Live Cities देख रहे थे हमारे साथ छात्र नेता सौरभ मौजूद हैं। देखिए, सबसे बड़ा सवाल है शिक्षक अभ्यर्थियों के दिमाग में कि टीआरई 1.0 में सप्लीमेंट्री रिजल्ट अब तक दिए नहीं गए हैं, उसका क्या होगा? नियोजित शिक्षक टीआरई 2.0 में फिर से कब्जा किए हैं, उसका क्या होगा? सीटेट रिपेयरिंग आपके साथ कोर्ट गए, लड़ाई किए, सरकार से लड़े, उनका क्या होगा? और ये सीटों का जो खेल लगातार आप वीडियो के जरिए बताते रहते हैं कि सीटों का खेल है, आंकड़ों का खेल है, नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव, Atul Prasad, के के पाठक, ये सब हो क्या रहा है?
<clears throat> देखिए, आपका पांचों पांच छह सवाल है और सब सवाल का जवाब वन टू वन हम देंगे काफी, क्योंकि लाखों अभ्यर्थियों के मन में कई सवाल है और सवाल का जवाब बिहार सरकार, शिक्षा विभाग या बीपीएससी के चेयरमैन कब क्यों नहीं दे रहे हैं, क्योंकि पहले सीधे सीधे आगाजा सीटेट अपेयरिंग की मांग को लेकर लगातार आंदोलन चला, आपने नहीं सुना, न बिहार सरकार न शिक्षा विभाग, तब जाकर अंतिम जो फैसला हुआ कि कोर्ट में याचिका दायर हो गया।
बिल्कुल।
कोर्ट में याचिका दायर हुआ, कोर्ट के सवाल पर हम कुछ कहना नहीं चाहते, पर इतना जरूर है कि विद्यार्थियों के हक में फैसला होगा या नहीं होगा, ये सारा सवाल जो है कोर्ट पर निर्भर है। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण सवाल है कि उनतीस तारीख के दिन सब बहुत बड़ा महाआंदोलन, यानी दो दिन के बाद बहुत बड़ा महाआंदोलन हम लोग करने जा रहे हैं।
किस बात का महाआंदोलन?
इस बात के लिए जो लगातार आपने ट्वीट किया कि हम सेकेंड मेरिट लिस्ट देंगे, फिल्टरिंग कर रहे हैं, तो सेकेंड मेरिट लिस्ट आकर कब तक देंगे? जो विद्या
महीना अंत है, ट्वीट किए थे कि महीना दे देंगे,
हाँ तीस तक दे देंगे, उन्होंने कहा था कि हम तीस तक, और हम लोग के पास जो डाटा, हाँ तो तीस तो को दे दीजिए ना, क्योंकि जो विद्यार्थी पास कर गए हैं या जब कट ऑफ गए उन्होंने सेकंड फेज की बहाली में फॉर्म भरा है, तो उनके मन में तो अंदर द्वंद है ना भाई कि मेरा रिजल्ट इसमें आ जाएगा, हो सके उसमें भी हमको परीक्षा में बैठना पड़े।
तो हो सकता है कि तीस को दे देंगे। जी।
तो ये लाखों परीक्षार्थी इंतजार कर रहे हैं। और आपने जो ट्वीट किया था अपने वादे से मुकरे नहीं Atul Prasad जी, कल माता के दरबार में भी गए थे, हम लोग भी अभी पेपर न्यूज पेपर में देखे हैं कि मुंडेश्वरी दरबार में गए हैं, तो माता से आशीर्वाद लेने गए हैं, तो परंतु बेरोजगारी की जो फौज है और जिसे गर्दन पर आप सूली छुरी लटका के बैठे हैं Atul Prasad और, और बीपीएससी और शिक्षा विभाग दोनों मिलकर, कि नियोजित वाले का क्या हुआ, राजकर्मी का दर्जा मिला नहीं, मात्र अस्सी हजार लोग ज्वाइन किए हैं, मात्र अस्सी हजार, चालीस हजार सीटों का जवाब कौन देगा?
जी। Atul Prasad,
बीपीएससी या बीपीएससी और शिक्षा दोनों से मांग रहे हैं कि अगर आप घालमेल करने का प्रयास कीजिएगा तो परीक्षार्थी जो है किसी हाल सूरत हाल में आपको छोड़ने नहीं जा रहे हैं।
तो आप जवाब मांग रहे हैं किससे?
आप समझ रहे हैं कि हम नियोजित वाले को भी अटका के रखे, राजकर्मी का दर्जा नहीं देंगे और उस सीट को भी फॉर्म भरवा लिए हैं, वो भी सेकंड फेज के बहाली में बैठेंगे। तो सीधे सीधे बताइए कि आप चालीस हजार सीटों का क्या करेंगे। हम लोग का पूरा डिमांड है कि वन टू वन चालीस हजार सीटों पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट निकालिए। अगर आप नहीं निकालते हैं तीस तक, उनतीस को हम लोग धरना पर बैठेंगे, लगातार हम लोग बैठेंगे और जो चीजें सरकार तक बातें हैं या हाँ फिर क्योंकि देखिए सरकार के पास सब चीजों का सवाल, आप नियोजित वालों को राजकर्मी का दर्जा दिए हैं, पिछले कैबिनेट की बैठक में हो रहा था कि इस बार मिल जाएगा, वो लोग भी फॉर्म भरे हैं।
फिर लाठी खाएंगे।
आपको बता दें कि
वो लोग भी डर से भरे हैं, उनको नहीं मालूम कि नीतीश कुमार कब देंगे।
हाँ बिल्कुल है, और 25 तक लास्ट डेट था, हजारों लोग ज्वाइन नहीं किए, तो ओवरऑल डाटा अभी तक जो निकल के आया है चालीस हजार, और पीआरटी में हम लोग के पास जो डाटा निकल के आया है, अब आप देख सकते हैं सब सब हाँ सब कैटेगरी में, चाहे यूआर का डाटा हो लगभग 2500, ईबीसी महिला में लगभग 3260, तो सब जो डाटा ओवरऑल है वो यही है कि वन टू फाइव से लेकर और माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक सब में हजारों पद खाली है।
डेटा रखे हुए हैं जी।
बीपीएससी चेयरमैन को अभी ट्वीट करना चाहिए कि हम 30 को रिजल्ट दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, क्योंकि सारे मामलों को लेकर लगातार उपापों की स्थिति है और सारे विद्यार्थियों से आह्वान करते हैं, क्योंकि बेरोजगारों के दम पर अगर आप चीजें को घालमेल करने का प्रयास करेंगे तो यही बेरोजगार 29 तारीख के दिन हजारों हजार की संख्या में गर्दनीबाग धरना स्थल पर आएंगे।
बहुत सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि जो सीटों का खेल है वो मेकअप होगा टीआरई 2.0 में, तो जो सीट का वादा किए थे टीआरई 1.0 में वो फेल हो जाएगा।
देखिए, वो जो कंपनसेट करने की बात है वो ऑलरेडी कंपनसेट हो चुका है, सत्तर हजार और जो पचास हजार जो पहले से बात कर रहे थे। आप ये बताइए कि आपने ही कहा था, अभी उनका ट्वीट है कि वन टू अदर यानी अनदर यानी एक से ज्यादा सप्लीमेंट्री रिजल्ट निकलेंगे, तो आप इसके लिए क्यों नहीं बात कर रहे हैं? आप रिजल्ट कब तक निकालेंगे? डाटा
अच्छा, चुप क्यों है Atul Prasad आपके हिसाब से?
चुप इसलिए है क्योंकि वो सीटों को घालमेल करना चाहते हैं। शिक्षा विभाग और बीपीएससी मिलकर सीट घालमेल के मतलब कि उसको लिपा पोती कि हम लोग जो है नियोजित वाले का हम लोग जो है सब फॉर्म भरवा दिए, हम डाटा जो है अस्सी हजार पदों पर ही नियुक्त लोग हुए हैं, कई हजार लोग गायब हैं, कहां गए वो?
घाल में मतलब क्या कहना चाहिए,
वो सीधे फर्जी वाले हैं। कई लोग तो मेरे पास फोन आता है कि हम सीटेट फेल हैं, देखिए ना हम ज्वाइन किए हैं, क्या करें नहीं करें। कई लोग रेलवे में एम्प्लॉय है, कई बैंकिंग सेक्टर में एम्प्लॉय है, उन लोगों का क्या होगा? वो लोग तो ज्वाइन नहीं किए हैं, सब लेके बैठे हुए हैं सब। तो सीधे सीधे कहा जाए तो चालीस हजार सीटों पर आकर आप बताएं, और अगर नहीं बताते हैं तो हम लोग उनतीस तारीख के दिन महाआंदोलन आपके चलने के बाद सारे विद्यार्थियों से जो सेकेंड मेरिट लिस्ट की मांग को लेकर लगातार आंदोलन कर रहे हैं, उनतीस तारीख के दिन गर्दनीबाग धरना स्थल पर आएंगे हम।
मतलब कि लड़ने के लिए तैयार है।
हाँ, लड़ने के लिए तैयार है, क्योंकि अब आर पार की लड़ाई अगर आप ही कहते हैं ना कि भाई आपके वादे पर ही हम लोग अटिक हैं, क्योंकि आप एक संवैधानिक संस्था के प्रमुख हैं और आपकी बातों पर हम लोग पूरा भरोसा करते हैं, तो चेयरमैन सर आपको आग्रह कहां कहां तक करें?
जी।
हमेशा आग्रह ही तो कर रहे हैं, आपके चैनल के माध्यम से करें या सरकार के माध्यम से या आवेदन के माध्यम से, लोकतांत्रिक तरीके से जिस प्रकार से आपको लड़ना है हम लोग लड़ेंगे। लेकिन आप जो कार्रवाई की बात करें, कई लोगों को नोटिस भेजते हैं कि ये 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 रोल नंबर फलना चलना ये, तो ये सब करने से नहीं होने वाला है। आप चालीस हजार सीटों पर कब नोटिस निकाल रहे हैं, इसका ट्वीट आज कीजिए आप कि हम
सीटेट रिपेयरिंग को मौका नहीं मिला, कोर्ट गए आप लोग, लड़े लड़े फिर भी कुछ हुआ नहीं।
हाँ नहीं तो कोर्ट का अभी अभी कोर्ट में सुनवाई हुई नहीं है, रितिका रानी और, और दिनू सर लॉयर है, तो जो भी सुनवाई होगी उसका अपडेट हम लोग देंगे। परंतु इतना जरूर है कि सारे मामलों को लेकर चाहे नियोजित हो, चाहे सीटेट अपेयरिंग हो, चाहे सेकेंड मेरिट हो, और टीआरई टू में भी जो नियोजित वाले फॉर्म भर दिए हैं, देखिए उनको राजकर्मी का दर्जा नहीं दे रहे हैं, लोग फंसा के रखे हुए हैं पेज को। अगर भाई उनके लिए अलग से नियमावली बनी है ना भाई,
बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थियों का पैसा अटका हुआ है, उनका क्या होगा?
ये, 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 यही तो सवाल है कि अगर आपने दिया दो दिन फॉर्म भरने का द्वितीय, तो एडिट का ऑप्शन क्यों नहीं दिया? सारे फॉर्म में होता है। हमको मान लीजिए कि हम साइंस में है, गलती से मेरा मैथ भरा गया हो या गलती से कोई, तो एडिट होता है, उसमें क्या है?
एडिट का डिमांड। करते हैं।
तो अगर आप फॉर्म भरने से भी वंचित कर देंगे लाखों परीक्षार्थी को, तो इस तरह के सवाल पर काफी गंभीरतापूर्वक बिहार सरकार और शिक्षा विभाग को सोचने की जरूरत है कि आपने फॉर्म भरने से ही उन लोगों को वंचित कर दिया तो फिर नौकरी
नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव ध्यान क्यों नहीं दे रहे हैं शिक्षक अभ्यर्थियों पे?
नहीं, शिक्षक शिक्षकों की नियुक्ति पर ही तो बहुत बड़ा खेल खेलना है इन लोगों को, खेल खेलना है।
खेल खेलना है।
अब कई लोग जो है सब प्रधानमंत्री पद के रेस में हैं, कई लोग मुख्यमंत्री बनना है कई लोगों को, तो नियोजित वालों को बिना शर्त राजकर्मी का दर्जा देने की बात तो तेजस्वी यादव किए थे अपने चुनावी भाषण में। अब उनके लिए भी शर्त अभी तक लागू नहीं हुआ है। लगातार नियोजित शिक्षक परेशान है, सीटेट वाले परेशान है, सेकेंड मेरिट लिस्ट वाले वो परेशान है। तो शिक्षक बहाली में काफी पेचीदा है और हड़बड़ी में बीपीएससी और शिक्षा विभाग ने जो हड़बड़ी का काम किया है उसी का यह नतीजा है कि काफी गड़बड़ी हो रही है।
आंदोलन से क्या हो जाएगा?
आंदोलन से करोड़ों लाखों विद्यार्थियों की जो डिमांड है, जो नियोजित वाले हैं उनका डिमांड और जो सेकेंड मेरिट लिस्ट है उनका डिमांड, क्योंकि सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर लगातार आंदोलन हो रहा है, सबका डिमांड पूरा करना होगा। अगर नहीं करते हैं तो अंतिम विकल्प क्या होगा हम लोग विचार करेंगे। इतना जरूर है आपकी के चैनल के माध्यम से कि आपने ट्वीट किया था, आपके ट्वीट पर भरोसा है कि तीस तक हम रिजल्ट निकाल देंगे, तो सारा डाटा अगर आ गया है शिक्षा विभाग से तो प्लीज आप रिजल्ट निकाल दीजिए। आप बताइए कि किस दिन, क्योंकि सात तारीख के पहले आपको रिजल्ट निकालना है। अगर आप नहीं निकालते हैं इसका मतलब हो गया कि आप घालमेल कर दिए निश्चित रूप से।
बिल्कुल। चलिए देखिए चलिए देखिए हमारे साथ छात्र नेता सौरभ मौजूद थे। सीधे कह दिए हैं कि अगर सात तारीख से पहले आप सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं देते हैं तो घालमेल हो जाएगा। क्या कुछ कहना था आंदोलन के बारे में, आंदोलन कब होने वाला है वो सब आपने हम सुन लिया होगा। तो बस Live Cities के साथ बने में चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें। धन्यवाद।
कि अगर आप घालमेल करने का प्रयास कीजिएगा तो परीक्षार्थी जो है किसी हाल सूरत हाल में आपको छोड़ने नहीं जा रहे हैं। आप समझ रहे हैं कि हम नियोजित वाले को भी अटका के रखे, राजकर्मी का दर्जा नहीं देंगे और उस सीट को भी फॉर्म भरवा लिए हैं। तो सीधे सीधे बताइए कि आप चालीस हजार सीटों का क्या करेंगे। उनतीस को हम लोग धरना पर बैठेंगे, लगातार हम लोग बैठेंगे और जो चीजें सरकार तक बातें हैं।